वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है बर्लिन और आप देख रहे हैं Legend Home. आज की हमारी स्टोरी एमसीयू के मार्वल सीरीज में से एक लेजेंडरी कैरेक्टर के बारे में है, जिसका नाम थॉर गॉड ऑफ थंडर है और इस कैरेक्टर को chris hemsworth ने परफॉर्म किया है। क्रिस 11 अगस्त उन्नीस को Melbourne, Australia में पैदा हुए और इनका पूरा नाम क्रिस्टोफर hemsworth है। क्रिस प्रोफेशन से एक एक्टर, फिल्म प्रोड्यूसर और मॉडल हैं। क्रिस के अगर फैमिली के बारे में कहा जाए तो इनमें इनके फादर का नाम क्रेग hemsworth है, जो कि एक सोशल सर्विस काउंसलर हैं। उनकी मदर का नाम लियोनी है, जो कि प्रोफेशन से एक इंग्लिश टीचर हैं। क्रिस के दो भाई भी हैं, एक का नाम लूक hemsworth है और दूसरे का नाम लेम hemsworth है और इनके दोनों भाई भी फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। क्रिस के अगर एजुकेशन के बारे में कहा जाए तो उन्होंने अपनी स्कूलिंग और कॉलेज की पढ़ाई हिल्टमन कॉलेज से हासिल की। कॉलेज के बाद उन्होंने एक्टिंग को भी टाइम देना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से उन्होंने थिएटर स्टूडियो ज्वाइन किया। क्रिस के अगर कैरियर के बारे में कहा जाए तो उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत गिनेवर जॉन्स टीवी शो से की। उन्होंने इस टीवी सीरीज में किंग आर्थर का रोल निभाया था। इसके अलावा उन्होंने कई और टीवी सीरीज में भी काम किया, जिनमें आते हैं Neighbours, Martial Law, the Saddle Club जैसे टीवी सीरीज आते हैं। और इसके बाद साल 2009 में उन्हें दो मूवीज के लिए असाइन किया गया, अ परफेक्ट गेट अवे और स्टार ट्रैक, जो कि साइंस फिक्शन मूवी थी। और अगले साल ही उन्होंने कैश मूवी में काम किया और इनमें उन्हें लीड रोल मिला। और इस मूवी के बाद उन्होंने काफ़ी फेम हासिल किया hollywood में। और साल 2010 में उन्हें एक और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला एमसीयू की तरफ से, जब उन्हें थॉर के लिए असाइन किया गया। और जब थॉर मूवी 2011 में स्क्रीन पर आई तो वो एक ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। और क्रिस ने इस रोल को काफ़ी मूवीज़ में निभाया है, जिसमें आते हैं Avenger, Avenger Age of Ultron, Avenger the Endgame, Thor the Ragnarok, Thor the Dark World, Avenger Infinity War and Thor Love and Thunder movie में भी उन्होंने ये रोल निभाया। क्रिस ने काफ़ी मूवीज़ में काम किया, जिनमें से कुछ के नाम ये हैं: the Cabin in the Wood 2012, Snow White and the Huntsman 2012, In the Heart of Sea 2015, the Huntsman Winter War 2016, Extraction 2020, Spiderhead 2022, Extraction Part 2 2023 जैसी मूवीज़ में उन्होंने काम किया। क्रिस के अगर पर्सनल लाइफ के बारे में कहा जाए तो इन्होंने स्पेनिश एक्टर एल्सा पटाकी से शादी की 2010 में और इनसे इनके तीन बच्चे हैं। क्रिस के अगर कुल नेटवर्थ के बारे में कहा जाए तो वो 130 मिलियन यूएस डॉलर है।